जय हिंद दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो bteup के तरफ से ऑफिशियल नोटिस आ गया है आपके एग्जाम को लेके। सभी स्टूडेंट्स के लिए जो यूपी से पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, उनके लिए latest news, official news bteup के द्वारा जारी कर दिया गया है। अब आपका जो एग्ज़ाम होने वाला था, सेमेस्टर जो एग्ज़ाम होने वाला था 28 मई से, वो पोस्टपोन्ड हो चुका है, इसका डेट चेंज हो चुका है। ठीक है, कब से होगा ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है। अभी हम लोग ऑफिशियल नोटिस में देखेंगे, सारे चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा कि जो चेंज हुआ है आपका एग्ज़ाम, जो चेंज हुआ है एग्ज़ाम, जो डेट चेंज हुआ है, वो कब से आपका कब तक बीच, कब के बीच में कराया जाएगा आपका एग्ज़ाम। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग जो देखते हैं नोटिस में क्या है, यहाँ पे देखिए तो क्या है, सेवा में प्रधानाचार्य निर्देशक परिषद से संबद्ध समस्त राजकीय अनुदानित निजी क्षेत्र की संस्थाएँ। ठीक है, विषय क्या है, सम सेमेस्टर परीक्षा, वार्षिक परीक्षा, multi point entry and credit system and special back paper back परीक्षा जून 2022 विषयक। ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है यहाँ पे डेट देखिए 16 अप्रैल का, आज का डेट कितना है, 16 अप्रैल। ठीक है, तो बिल्कुल न्यूज़ है, अभी अभी न्यूज़ निकल के आ रही है, सभी स्टूडेंट्स के लिए है। वीडियो अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी पता चल सके कि आपका जो Exam Date है वो पोस्टपोन्ड हो चुका है। सबसे पहले आपको वीडियो बना के बताया जा रहा है, दिखाया जा रहा है ऑफिशियल नोटिस। यहाँ पे देखिए क्या है नोटिस में, महोदय कृपया उपरोक्त विषयक निर्देशालय के पत्र संख्या इतना इतना कानपुर दिनांक 8/4/2022 का संदर्भ ग्रहण ग्रहण करने का कष्ट करें। पत्र के माध्यम से परिषद द्वारा आयोजित सम सेमेस्टर परीक्षा, वार्षिक परीक्षा, multi point entry and credit system and special back paper परीक्षा जून 2022 दिनांक 15 जून से 30 जून के मध्य संपन्न कराने हेतु दिशा निर्देश प्राप्त हुए हैं। तो इस बात को आप नोट कीजिए। यहाँ पे डेट देखिए कितना हो गया है। तो आपका जो एग्ज़ाम होने वाला था, जो थ्योरी का एग्ज़ाम होने वाला था 28 मई से होने वाला था, जो आपका पठन पाठन का टाइम टेबल निकाला गया था उसमें। लेकिन ये चीज़ अब आपका अपडेट हो चुका है, आपको लगभग 15 दिन का और एक्स्ट्रा टाइम दिया जा रहा है, 15 से 17 दिन का एक्स्ट्रा टाइम आपको दिया जा रहा है। तो जो आपका एग्ज़ाम 28 मई से होने वाला था उसका डेट आपका चेंज हो चुका है, अब होगा आपका एग्ज़ाम 15 जून से 30 जून के बीच में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग अभी और अपडेट है इसमें क्या है और भी चीज़ें हैं देखते हैं। अतएव उपरोक्त के दृष्टिगत परिषद से संबद्ध समस्त संस्थाओं के प्रधानाचार्य निर्देशकों को निर्देशित किया जाता है कि उपरोक्तानुसार अवगत कराते हुए आगामी प्रस्तावित परीक्षा के पूर्व सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा Multi point entry and credit system की पाठ्यचर्या पूर्ण कराना सुनिश्चित करें, जिससे कि सम सेमेस्टर परीक्षा जून 2022 की परीक्षाएं समय अंतर्गत संपन्न कराई जा सकें। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे सुनील कुमार सोनकर का सिग्नेचर भी है। तो सभी आपके टीचर्स जो हैं bteup के, जो पॉलिटेक्निक के टीचर्स हैं, उनको भी कहा गया है, सभी टीचरों को बोला गया है कि आप लोग जल्दी से सिलेबस आपको समाप्त कीजिए बच्चों को पढ़ा के, ताकि इनका एग्ज़ाम जो है पंद्रह जून से, ठीक है, तीस जून के बीच में कराया जा सके। आपका एग्ज़ाम जो डेट है वो चेंज हो चुका है, latest news है सभी स्टूडेंट्स के लिए जो bteup से डिप्लोमा कर रहे हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है तो आपको अपडेट करने की कोशिश की जाएगी। जय हिंद।